Hello friends, welcome to PS art, I am Reena Chen for learning Photoshop from basics to advanced. Please subscribe to this channel and press the bell icon to get all new updates. आज का हमारा टॉपिक है how to create CA business card in Photoshop तो चली शुरू करते हैं. सबसे पहले file menu में जाएंगे, new पे click करना है, याँ पे width 3.5, height 2 रखेंगे, inch में ही रखना है, resolution 300 रखेंगे, color mode RGB color selected है, background contents white selected है, इसके बाद ok पे click करना है, अब इसे screen में fit करने के लिए control की को hold करते हुए 0 की press करेंगे, अब हुमें यहाँ पे rectangle create करना है, तो इसके लिए यहाँ से rectangle tool select कर लेंगे, और अब यहाँ पे rectangle बना लेंगे, अब हमें इस rectangle का color change करना है तो इसके लिए यहाँ पर click करना है और फिर यहाँ पर click करेंगे और अब यहाँ पर hashcode type कर लेंगे 9C410F इसके बाद occupied click करना है और फिर enter की press करेंगे और अब control key को hold करते हुए T की press करना है और फिर इसके इंदर right click करना है और यहाँ से skew का option select करेंगे और फिर top left corner को नेचे की दरब drag करना है और इसके बाद top right corner को उपर की दरब drag करेंगे और फिर इसे यहाँ पर set कर लेना है इसके बाद यहाँ पर click करना है अब हमें इसकी duplicate layer बनाना है तो इसके लिए control key को hold करते हुए जह की प्रेस करना है आप देख सकते हैं duplicate layer बन गई इसके बाद control key को hold करते हुए T की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पर set कर लेंगे यह इस तरह से set करने के बाद यहाँ पर click करना है अब हमें इसका color change करना है तो इसके लिए यहाँ पर click करेंगे और फिर यहाँ पर click करना है और अब यहाँ पर hashcode type कर लेंगे E8641B इसके पाद OK पर click करना है और फिर enter की प्रेस करेंगे और अब rectangle 1 copy करके जो layer है इस पर right click करना है और यहाँ से blending option select करेंगे और फिर यहाँ से drop shadow का option select करना है blend mode multiply रखेंगे color black रखना है opacity 75% रखेंगे use global light को check रखना है angle 120 degree रखेंगे और distance की value यहाँ पर 10 pixel करेंगे spread value 0% रखना है और size यहाँ पर 15 pixel कर लेंगे इसके पाद OK पर click करना है अब हमें rectangle 1 copy करके जो layer है इसकी duplicate layer बनानी तो इसके लिए control key को hold करते हुए 6 की प्रेस करना है आप देख सकते हैं duplicate layer बन गई इसके बाद control key को hold करते हुए T की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पर set कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर click करेंगे अब हमें इसका color change करना है तो इसके लिए यहाँ पर click करना है और फिर यहाँ पर click करेंगे और अब यहाँ पर hash code type कर लेंगे F09450 इसके बाद OK पर click करना है और फिर enter की press करेंगे और अब rectangle tool है वहाँ पर right click करेंगे और यहाँ से custom shape tool select करना है इसके बाद यहाँ पर click करेंगे और यहाँ से phone का icon select करना है इसके बाद enter की प्रेस करेंगे और अब यहाँ पर create कर लेंगे अब हुमें इसका color change करना है तो इसके लिए यहाँ पर click करना है और white color select करेंगे इसके बाद enter की प्रेस करना है और फिर control की को hold करते हुए T की प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पर set कर लेंगे और अब कंट्रोल की को hold करते हुए T की press करना है और इसे यहाँ पे set कर लेना है इसके बाद यहाँ पे ख्लिक करेंगे हमें यहाँ पे location का icon set करना है तो folder से इसे drag करना रो Photoshop में लाके इसे drop करेंगे इसके बाद यहाँ पे click करना है अब हमें इसमें पि-white color feel करना है तो icon करके जो layer है, इस पर right click करेंगे और यहां से restorize layer, इसे select करना है अब हमें इसमें selection बनाना है तो control key को hold करते हुए इसके thumbnail पर click करना है आप देख सकते हैं, selection बन गया अब इसमें white color feel करना है तो आप देख सकते हैं मेरा background color white set है already अगर आपका नहीं है तो आपको D की प्रेस करना है तो ये by default set हो जाएगा अब इसमें fill करने के लिए control key को hold करते हुए backspace की प्रेस करना है और इसे select करने के लिए control key को hold करते हुए D की प्रेस करेंगे और अब हमें इसकी size कम करने है तो control key को hold करते हुए D की प्रेस करना है और फिर alt और shift key को hold करते हुए corner से drag करेंगे अंदर की तरफ और इसे यहाँ पर set कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर click करेंगे अब हमें यहाँ पर text type करना है तो इसके लिए यहाँ से type tool select कर लेंगे font आप देख सकते है mode select करके जो font है वो use कर रही हुए आप चाहे तो कोई भी font use कर सकते है तो जो भी font आपको use करना है उसे select कर लेना है और अब यहाँ पर company का contact number type कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर click करना है अब हमें text की size गम करनी तो यहाँ पर click करना है और ici देख से 7PD select करना है इसके बाद control key को hold करते हुए T की press करेंगे और इसे यहाँ पर set कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर click करेंगे और यहाँ पर 1and contact number type कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे और फिर Ctrl की को hold करते हुए T की प्रिस करना है और इसे यहाँ पर set कर लेना है इसके बाद यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर website का URL टाइप करना है इसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे और अब control key को hold करते हुए T की प्रिस करना है और इसे यहाँ पर set कर लेना है इसके बाद यहाँ पर click करेंगे और अब यहाँ पर email address टाइप कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर click करना है और फिर control key को hold करते हुए T की प्रिस करना है और इसे यहाँ पर set कर लेना है इसके बाद यहाँ पर click करेंगे और अब इन सारे text वाली layer को select करना है तो shift key को hold करते हुए contact number वाली layer पर click करेंगे आप देख सकते हैं यह 4 layer select हो गई अब हमें text का color white रखना है तो यहाँ पर click करेंगे और white color select कर लेंगे इसका hashcode आप देख सकते हैं 6f है इसके बाद ok पर click करना है और अब यहाँ पर address type कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर click करेंगे और फिर control key को hold करते हुए t की press करना है और इसे यहाँ पर set कर लेना है इसके बाद यहाँ पर click करेंगे और यहाँ पर नाम टाइप कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर ग्लिक करेंगे अब हमें इसका color change करना है तो इसके लिए यहाँ पर ग्लिक करना है और black color select कर लेंगे इसका hashcode आप देख सकते हैं 6-0 है इसके बाद ok पर ग्लिक करना है अब हुमें इसकी size बढ़ानी तो यहाँ पे click करेंगे और 12pd select कर लेंगे इसके बाद control key को hold करते हुए टीकी प्रेस करेंगे और इसे यहाँ पे set कर लेंगे इसके बाद यहाँ पे click करना है और यहाँ पे designation type कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर click करेंगे और फिर यहाँ पर click करना है और यहाँ से 8PD select करना है इसके बाद यहाँ पर click करेंगे और यहाँ से regular select कर लेंगे और आप control की को hold करते हुए T की press करना है और इसे यहाँ पर set कर लेना है इसके बाद यहाँ पर click करना है आप देख सकते हैं हमारे business card का front side design हो गया है अब हम इसका back side design करेंगे तो इसके लिए file menu में जाना है new पे click करेंगे और यहाँ पे width 3.5, height 2 रखना है inch में ही रखेंगे resolution 300 रखेंगे color mode RGB color selected है background contents white selected है इसके बाद ok पे click करना है अब इसे screen में fit करने के लिए control की को hold करते हुए 0 की press करना है और अब custom shape tool है वहाँ पे right click करेंगे और यहाँ से rectangle tool select करना है और अब यहाँ पे rectangle create कर लेंगे अब हमें इसका color change करना है तो इसके लिए यहाँ पे click करेंगे और फिर यहाँ पे click करना है और अब यहाँ पे hash code type कर लेंगे 9C410F इसके बाद ok पे click करना है और फिर enter की press करेंगे और अब control की को hold करते हुए T की press करेंगे और इसे यहाँ पे set कर लेंगे और अब इसके इंदर right click करना है और यहाँ से skew का option select करेंगे और फिर bottom right corner को left की तरब drag करेंगे इसके बाद यहाँ पे click करना है अब हमें इसके duplicate layer बनानी तो इसके लिए control की को hold करते हुए 6 की press करेंगे आप देख सकते हैं duplicate layer बन गई इसके बाद control की को hold करते हुए T की press करना है और फिर इसके इंदर right click करेंगे और यहाँ से rotate 180 degree इसे select करना है और अब इसे right side में set कर लेंगे इसके बाद यहाँ पे click करना है अब हमें यहाँ पे logo set करना है तो rectangle tool है वाँ पे right click करेंगे और यहाँ से custom shape tool select कर लेंगे इसके बाद यहाँ पे click करना है और अब इसे scroll up करेंगे और यहां से यह वाला shape select कर लेंगे इसके बाद enter की press करना है और अब यहां पे create कर लेंगे यहां पे मैं logo की जगे shape का use कर रही हूँ अब control की को hold करते हुए T की press करेंगे और इसे यहां पे set कर लेंगे इसके बाद यहां पे click करना है हमें यहाँ पर text type करना है तो इसके लिए यहाँ से type tool select करना है और अब यहाँ पर company का नाम type कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर click करेंगे और अब यहाँ पर click करना है और यहाँ से 12pt select कर लेंगे और फिर यहाँ पर click करेंगे और यहाँ से bold select करना है इसके बाद control key को hold करते हुए ठीकी प्रिस करना है और इसे यहाँ पर set कर लेना है इसके बाद यहाँ पर click करना है और यहाँ पर tagline mention कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर click करना है और फिर यहाँ पर click करेंगे और यहाँ से 8pt select करना है और फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से regular select कर लेंगे इसके पाद control key को hold करते हुए T key press करना है और इसे यहाँ पे set कर लेना है इसके पाद यहाँ पे क्लिक करना है और फिर shift key को hold करते हुए logo वाली layer पे क्लिक करेंगे और अब control key को hold करते हुए T key press करना है तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही So friends, I hope you like this video If you are new visitor then please subscribe to this channel and press the bell icon to get all new updates